नमस्कार, मैं हूं सुमैया अंसारी और आप देख रहे हैं यूथ कॉर्नर। खबर आ रही है दिलदारनगर गाज़ीपुर नगर पंचायत से। दिलदारनगर के वार्ड नंबर तीन के रामलीला मैदान के पास नगर प्रशासक की घोर लापरवाही एवं सफाई कर्मियों द्वारा नालियों की सफाई नहीं करने के कारण मुख्य मार्ग पर पानी का जल जमाव लगा हुआ है। उद्योग व्यापार मंडल के महामंत्री दिनेश अकेला कहा कि छोटे छोटे स्कूली बच्चों, दिव्यांग व्यक्ति, महिलाओं सहित आमजन को आने जाने में असुविधाएं का सामना करना पड़ रहा है। वार्ड के सियाराम चौधरी, राजू अग्रहरी, कृष्णा पासी एवं अशोक अग्रहरी ने बताया कि इस संदर्भ में नगर पंचायत प्रशासन को कई बार अवगत कराया गया, लेकिन अभी तक समस्याओं का समाधान नहीं हुआ। वार्ड के लोग ने बताया कि यदि समस्याओं का समाधान नहीं हुआ तो नगर पंचायत पर धरना प्रदर्शन भी किया जा सकता है। ये खास रिपोर्ट थी नसीम खान की। आज की खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें यूथ कॉर्नर के साथ।